प्रधानमंत्री नरिंदर मोदी ने तीन शहरों नौईडा, मुंबई और कुलकाता में कोरोना टेस्टिंग के हाई आटोमिटेट सेंटर्स की शुरुआत की इन में एक दिन में दस अजार सेंपल टेस्ट किये जाएंगे मोदी ने कहा, आज भारत में पांच लाग से जादा टेस्ट हर रोज हो रही है, आने वाले दिनों में दस लाग प्रतिदिन करनी की कोशिश हो रही है, कोरोना के दौरान हर कोई सिर्फ एक संकल्प के साथ जुटाना है, कि एक एक भारती को बचाना है हाई तुरुपूट टेस्टिंग फैसलिटी के जरिए जाच में कम समय रखेगा और लैब के स्टाफ को भी संकर्वन वाले मैटेरियल से जादा संपर्क में नहीं रहना पड़ेगा आज जिन हाई टेक स्टेट अप दा आर्ट टेस्टिंग फैसलिटी का लॉंच हुआ है, उससे पश्यमंगाल, महराष्ट्र और उत्रपदेश को कोरोना के खिलाब लड़ाई में और ताकत मिलने वाली है साथियों दिल्ली, NCR, मुंबई और कोलकाता आर्थिक गतिविधियों के भी बड़े सेंटर है यहां देश के लाखों युवा अपने केरियर को अपने सपनों को पूरा करने आते हैं अब तीनों जगह टेश की जो उपलब्द कैपसिटी है उसमें दस हजार टेश की कैपसिटी और जुडने जा रही है अब इन शहरों में टेश्ट और ज़्यादा तेजी से हो सकेंगे एक अच्छी बात ये भी है कि ये हाइटेक लैब्स सिर्प कोरोना टेस्टिंग तक ही सिमित रहने वाली नहीं है और ये बात बहुत महत्वपूण है भविश में है है पेटाइटीस बी और सी एचाइवी डेंगो सहीत अनेक बिमारियों की टेस्टिंग के लिए भी इन लैब्स में सुविधा उपलब्द कराई जाएगी भवपाल से EMS TV के लिए आकाश सूनी की रिपोर्ट